Hello and welcome you all to Lers crack it with Abhishek Gupta. तो गाइस वीडियो को पूरा देखिए, एंड तक वीडियो को देखिएगा, इसमें सब चीज़ें बताई गई हैं, बहुत अच्छे से आपको समझाया गया है, तो आप इसको पूरा अंत तक जरूर देखिएगा। जो भी आपको डाउट आता है, कोई इसमें अगर सजेशन है, फीडबैक है, तो उसको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है यूट्यूब पे। और टेलीग्राम का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन करिए। free telegram channel है, उसको ज्वाइन करना बहुत ज़रूरी है। सारे अपडेट्स वहीं पे आते हैं, सब चीज़ें वहीं पे मिलती हैं, तो उसको ज्वाइन करना बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कोई भी डाउट है, कोई भी फीडबैक है, तो उसको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा।
Let's crack it का ये चैनल जो यूट्यूब पे है उसको जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ से सब्सक्राइब का बटन दबा दीजिएगा और यहाँ से सब्सक्रिप्शन के बाद ऑल का बटन भी दबा दीजिएगा, जिससे कि सभी नोटिफिकेशंस आपको रेगुलर बेसिस पे मिलते रहें। ये वाला जो टेलीग्राम चैनल है इसको ज़रूर से ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए। ये टेलीग्राम चैनल आपको सर्च करने में मिल जाएगा। जैसे आप ये लिखेंगे let's crack it Abhishek Gupta बिना किसी स्पेस के, तो ये चैनल आ जाएगा और इस चैनल को आप ज्वाइन कर सकते हैं। Hello and welcome you all to Lers crack it with Abhishek Gupta. तो ये है daily current affairs for twenty first of October. बहुत इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स है गाइस, इनको आप डेली बेसिस कवर करते रहिएगा। इन सब की पीडीएफ पेड स्टूडेंट्स को मिल रही है। अगर आप चाहते हैं कि इन सभी करंट अफेयर्स की पीडीएफ आपको मिलती रहे तो आप उसके लिए seven double six five eight zero double four two one पर कॉल या मैसेज कर सकते हैं। साथ साथ बताना चाहूँगा गाइस कि FRO Mains के लिए Test Series चल रही है, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। पटवारी लेखपाल के एग्जाम के लिए, फॉरेस्ट गार्ड के एग्जाम के लिए Test Series चल रही है। आर ए आर ओ सचिवालय के लिए फुल प्रिपरेशन बैच चल रहा है, ये प्राइम बैच चल रहा है। अगर आपने इसको ज्वाइन कर लिया तो आपकी पूरी तैयारी हो जाएगी, चाहे आप Uttarakhand का आर ओ आर ओ दे रहे हो या Uttarakhand में आगामी जितनी परीक्षाएँ हैं उसकी तैयारी कर रहे हो। साथ ही साथ Uttarakhand के साथ साथ अगर आप UPPSC की तैयारी कर रहे हैं तो UPPSC दो हज़ार तेईस की तैयारी भी इससे बहुत अच्छे से हो जाएगी। डेली करंट अफेयर्स की पीडीएफ मिल रही हैं और डेली एमसीक्यू प्रैक्टिस आप ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें डेली एमसीक्यू प्रैक्टिस में डेली ट्वेंटी क्वेश्चंस मिलते हैं आपको, तो बहुत ही शानदार प्रैक्टिस हो रही है स्टूडेंट्स की, तो आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। इसको ज्वाइन करने के लिए आप seven double six five eight zero double four two one पर कॉल या मैसेज कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज की न्यूज़। सबसे पहले जी एस टू से न्यूज़ आ रही है कि कैबिनेट ने, यानी कि भारत की कैबिनेट ने एक एम ओ you sign किया है National Institute of Rural Development, यानी कि जो पंचायती राज और राष्ट्रीय ग्रामीण विकास और पंचायती राज संस्थान है उसके बीच में, और साथ साथ University of Reading United Kingdom में, यानी यूके का यूनाइटेड किंगडम का जो यूनिवर्सिटी है यूनिवर्सिटी ऑफ रीडिंग उसमें, और जो भारत का नेशनल इंस्टीट्यूट है रूरल डेवलपमेंट यानी ग्रामीण विकास और पंचायती राज का जो इंस्टीट्यूट है, इन दोनों में एम ओ यू हुआ है। तो बस इतना आपको ध्यान रखना है। तो ये एम ओ यू क्या हेल्प करेगा कि जो भारत में नेशनल इंस्टीट्यूट है रूरल डेवलपमेंट और पंचायती राज का, तो यहाँ की जो फैकल्टी है वो अपनी नॉलेज को वाइडन करने के लिए ब्रिटेन जा सकती है, लंदन जा सकती है यूनिवर्सिटी ऑफ रीडिंग में, और वहाँ पे उनकी क्लासेस होंगी या वहाँ पर एक उनकी ट्रेनिंग होगी, जिससे कि उनका क्या होगा, उनका जो प्रोफेशनल एथिक्स है वो क्या हो जाएगा, उनका इम्प्रूव हो जाएगा।
नेक्स्ट आता है cabinet approves additional investment by Bharat Petro Resources. कि कैबिनेट ने ये भी अप्रूव किया है कि एडिशनल इन्वेस्टमेंट होगा किसके द्वारा, जो भारत पेट्रो रिसोर्सेज लिमिटेड है ये अपने आप में एक सब्सिडरी है बी पी सी एल की, भारत पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड की। और ये डेवलप क्या करने जा रहे हैं, ये बी एम सील ग्यारह जो है एक प्रोजेक्ट है ये ब्राज़ील के अंदर, इसमें इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, यानी कि तेल वगैरह निकालने के लिए। तो ये प्रोजेक्ट जो है इसका उम्मीद है कि इसका जो प्रोडक्शन है वो दो हज़ार छब्बीस सत्ताईस से स्टार्ट हो जाएगा। तो बस आपको ये ध्यान रखना है कि बी एम सील ग्यारह जो प्रोजेक्ट चल रहा है ये किससे रिलेटेड है, पेट्रोलियम से रिलेटेड है, और ये कहाँ पे चल रहा है, ब्राज़ील में चल रहा है। भारत की जो बी पी सी एल है वो इसको कर रही है। नेक्स्ट आता है उज्बेकिस्तान और भारत के बीच में एग्रीमेंट हुआ है कि जिससे कि हमें एग्रीकल्चर के फील्ड में, खेती के फील्ड में हमें कोऑपरेशन यानी कि जो सहयोग है उसको बढ़ाने की बात कही जा रही है। नेक्स्ट आता है union minister of agriculture and farmers welfare, उन्होंने ग्यारहवां एग्रीकल्चर Census जो है दो हज़ार इक्कीस बाईस उसको लॉन्च किया है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। एग्रीकल्चर Census जो है, कृषि जनगणना जो है हर पाँच साल में आयोजित की जाती है और ये पहली बार हुआ है कि एग्रीकल्चर Census जो है वो कागज़ पेन की जगह स्मार्टफोन और टैबलेट्स के थ्रू हुआ है, जिससे कि डेटा तुरंत ही हमें मिल जाएगा। नेक्स्ट आता है refugee students from Myanmar admitted into Mizoram school. अब देखिए म्यांमार में पिछले साल दो हज़ार इक्कीस एक फरवरी से वहाँ पे मिलिट्री कू चल रहा है। यहाँ पे जो मिलिट्री थी, जो म्यांमार की जनता है, जनता यहाँ पे जे U N T A वाला जनता है, इसको हम जो मिलिट्री होती है उसको जनता भी कहा जाता है। तो म्यांमार की जो मिलिट्री रिजीम है वहाँ पर उसने टेक ओवर कर लिया था और वहाँ पे जो पॉलिटिकली और डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड गवर्नमेंट थी उसको हटा दिया था। प्रेसिडेंट को भी हटा दिया है, आंग सान सूची को भी जेल में डाल दिया है, यानी कि जितने भी वहाँ पे पॉलिटिशियंस हैं उन सबको जेल में डाल दिया है। तो अब म्यांमार में जब सिचुएशन बहुत ख़राब हो रही है तो लोग पलायन करके वहाँ से भागकर रेफ्यूजी बनकर भारत में शरण ले रहे हैं। तो मिज़ोरम, मणिपुर, ये सब जो स्टेट्स हैं ये म्यांमार से सीधा बॉर्डर लगाते हैं, तो यहाँ पर इन्फ्लक्स हो रहा है, यहाँ पे लोग आ रहे हैं म्यांमार से पलायन करके। तो छः हज़ार बच्चे जो हैं म्यांमार के, उनको एनरोल किया गया है अलग अलग स्कूल्स में मिज़ोरम के। They had taken refuge in the state along with their parents following a military coup in their country. तो उन्होंने क्या करा है अपने देश में, क्योंकि वहाँ पे सैन्य जो तख्ता पलट हो रखा है, कू हो चुका है, उसके बाद उन्होंने क्या करा है, अपने माता पिता के साथ भारत के राज्यों में शरण ली है। Of the six five six one nine five children, पाँच हज़ार दो सौ इक्कीस को तो गवर्नमेंट स्कूल्स में भेजा गया है और एक सौ चौरासी को गवर्नमेंट एडेड इंस्टीट्यूट्स में, गवर्नमेंट एड जो यानी कि जो सरकारी सहायता प्राप्त संस्थान है उसमें भेजा गया है।
सुप्रीम कोर्ट का कहना यह है कि doctors need not report identity of minors seeking abortion. यानी कि सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा है कि मान लेते कोई माइनर है, अठारह साल से कम क्या कम की लड़की है और मान लेते वो प्रेग्नेंट हो जाती है और अबॉर्ट करना चाहती है, तो उसको आइडेंटिटी रिवील करने की ज़रूरत नहीं है, डॉक्टर्स को इसकी आइडेंटिटी रिवील करने की अब ज़रूरत नहीं है। यानी कि रजिस्टर्ड मेडिकल डॉक्टर्स जो हैं are exempt from disclosing to the police the identity of the minors. तो पहले क्या हुआ करता था, अगर कोई माइनर को यानी कि अठारह साल से कम की लड़की को अगर अबॉर्शन करवाना होता था तो उसका तो पहले क्या करना होता था कि अगर लड़की अठारह साल से कम है तो डॉक्टर को पुलिस को बताना पड़ता था कि ये माइनर लड़की है और ये अबॉर्शन करवाना चाह रही है, गर्भपात करवाना चाह रही है। तो अब सुप्रीम कोर्ट सुप्रीम कोर्ट का कहना यह है कि अब पुलिस को बताने की ज़रूरत नहीं है डॉक्टर्स को who have come in for abortion, Supreme Court direction in a judgment. एक registered medical practitioner is obliged under section nineteen of the POCSO Act, कि पोक्सो एक्ट के तहत ये कहा गया था एक रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर को कि आपको ये बताना होगा to the police when a minor approaches him or her for an abortion. Next बहुत इंपॉर्टेंट एक न्यूज़ आती है, गवर्नेंस से न्यूज़ है। पंजाब असेंबली ने पंजाब असेंबली ने एक बिल पास किया है और उनका कहना यह है कि राज्य के अंदर जो स्टेट विजिलेंस कमीशन होता है, यानी कि जो विजिलेंस कमीशन है उसकी नीड नहीं है, यानी उसकी ज़रूरत नहीं है स्टेट के अंदर और उसको हटा देना चाहिए। ध्यान रहे, पंजाब के अंदर आप पार्टी की यानी कि आम आदमी पार्टी की सरकार है। तो पंजाब असेंबली ने फ्राइडे को एक पास किया एक bill to dissolve the state vigilance commission. Chief minister जो है भगवंत मान, उनका कहना यह है कि ये बॉडी जो है कोई भी काम नहीं कर रही है जो यूज़फुल पर्पज़ का हो। सिर्फ और सिर्फ ये क्या है, जो एक्सचेकर है यानी कि जो पब्लिक है जो अपना टैक्स का पैसा पेमेंट करती है, चाहे वो गरीब व्यक्ति हो चाहे वो अमीर व्यक्ति हो, टैक्स हर व्यक्ति देता है। इनकम टैक्स के रूप में ना दे तो जी एस टी के रूप में देता है। तो ये सिर्फ लोगों पे एक बर्डन है स्टेट विजिलेंस कमीशन, इसकी राज्य के अंदर कोई ज़रूरत नहीं है। State anti graft body was set up under the Punjab State Vigilance Commission Act दो हज़ार बीस। तो दो हज़ार बीस के जो स्टेट विजिलेंस कमीशन एक्ट है उसके तहत बनाई गई थी। एंटी ग्राफ्ट बॉडी है, इसका काम ये है कि अगर पब्लिक ऑफिशियल्स या मिनिस्टर्स अगर कोई भी करप्शन करते हैं तो उनके ऊपर कार्रवाई करने की ताकत इसके पास है। By the previous Congress government to curb corruption among the state's public servants. More than sixty one hundred Myanmar students to in Mizoram schools, M Z U to start Burmese classes. तो ये अभी हमने देखा भी है कि छः हज़ार से ज़्यादा म्यांमार के स्टूडेंट जो हैं मिजोरम आए हैं। तो almost sixty two hundred children of Myanmar people who fled the civil war back home are studying in schools in Mizoram. तो हमने देख ही लिया है कि म्यांमार के बहुत से बच्चे जो हैं वो वहाँ से पलायन करके आए हैं और भारत के स्कूल्स में, मिजोरम के स्कूल्स में पढ़ रहे हैं।
ऑफिशियल्स का कहना ये है आइजॉल में, जो मिजोरम की कैपिटल है, राजधानी है, कि ज़्यादातर जो बच्चे हैं उन्होंने इंटरनेशनल बॉर्डर यानी जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा है उसी के आसपास उसी के आसपास जो गवर्नमेंट रन स्कूल्स हैं, यानी भारत सरकार के द्वारा जो जो चलित जो स्कूल्स हैं उसमें शरण ली है या उसमें पढ़ रहे हैं, क्योंकि प्राइवेट स्कूल्स के लिए फ़ीस पेमेंट करना बहुत भारी काम हो जाता है। तो गवर्नमेंट स्कूल्स ही क्योंकि फ्री में सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं बच्चों को पढ़ाने की, और मिड डे मील स्कीम भी चलती है उसमें, तो वहीं पर वो बच्चे पढ़ रहे हैं। ध्यान रहे कि मिजोरम जो है पाँच सौ दस किलोमीटर का बॉर्डर शेयर करता है म्यांमार के साथ। The laws do not prohibit Myanmar children from enrolling in Mizoram school. अब ध्यान रहे कि ये वाली बात और ज़रूरी है कि भारत में ऐसा कानून नहीं है कि म्यांमार के बच्चे भारत में नहीं पढ़ सकते, but they are not treated as refugees as the centre has not granted the status to Myanmar nationals. लेकिन इंपॉर्टेंट बात यह है कि भारत ने अभी उन लोगों को रेफ्यूजी का स्टेटस नहीं दिया है, क्योंकि भारत रेफ्यूजी का स्टेटस देने से बचता रहा है। These children have also not been given free school uniform. Sir देखिए, जब उनको रेफ्यूजी स्टेटस नहीं मिला तो इसके वजह से उनको जो स्कूल यूनिफॉर्म है फ्री वो भी नहीं मिल रही है, अभी किताबें नहीं मिली हैं और कुछ और बेनिफिट जो मिलते हैं वो भी उनको भी नहीं मिले हैं। उसकी कवायद चल रही है कि बच्चों को वो बेनिफिट मिल जाएँ। Unrest in Myanmar however has not stopped Mizoram University from eyeing opportunities in that country. अब देखिए, म्यांमार में दिक्कतें तो चली रही हैं, लेकिन मिजोरम यूनिवर्सिटी ने एक बर्मीज़ लैंग्वेज में कोर्स भी लॉन्च कर रखा है, जिससे कि क्योंकि म्यांमार को पहले बर्मा कहा जाता था और वहाँ पे बर्मीज़ लैंग्वेज चलती है, कि जो जो भारत के लोग हैं वो बर्मीज़ लैंग्वेज सीख सकें। The university in collaboration with the U S based Institute of Chin Affairs, उन्होंने डिसाइड किया था कि एक दस महीने का डिप्लोमा कोर्स लॉन्च करते हैं बर्मीज़ लैंग्वेज में और एक communication skill with support from the International Development Research Centre. Next आता है इंटरनेशनल चेक पोस्ट की बात करें तो आई सी पी की बात करें कि भारत का कि, किस किस देश में कहाँ कहाँ पर इंटीग्रेटेड चेक पोस्ट है, कि कहाँ पर हम इंटीग्रेटेड चेक पोस्ट कहाँ पे हो सकती है, ये वहीं पे हो सकती है जहाँ पे भारत किसी देश से लैंड बॉर्डर टच करता हो। तो इंटरनेशनल लैंड बॉर्डर की हम बात कर रहे हैं। तो भारत सरकार ने सेटअप किया है integrated check post international land borders पे, जिसका एम ये है कि क्रॉस बॉर्डर मूवमेंट यानी एक देश से दूसरे देश में जो मूवमेंट है वो थोड़ा आसानी से हो सके। अभी अगर हम देखें इस टाइम पे नो इंटीग्रेटेड चेक पोस्ट हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। नो कौन कौन सी हैं उसको हम देख लेते हैं। सबसे पहले आती है अटारी में। तो अटारी की जो है वो पंजाब में है, पाकिस्तान के साथ बॉर्डर लगता है और दो हज़ार बारह को ये ऑपरेशनलाइज की गई। फिर अगरतला में है, वो त्रिपुरा में है, अगरतला राज्य त्रिपुरा हो गया, बांग्लादेश के साथ बॉर्डर है, दो हज़ार तेरह में ऑपरेशनलाइज किया गया इसको। फिर पेट्रापोल जो है ये बंगाल में है, बांग्लादेश के साथ बॉर्डर है दो हज़ार सोलह में। रक्सौल ये बिहार में है और नेपाल के साथ बॉर्डर लगाता है, तो यानी कि रक्सौल से आप नेपाल में एंटर कर सकते हैं, ये भी दो हज़ार सोलह में ऑपरेशनल है। फिर जोगबानी ये बिहार में है, नेपाल के साथ बॉर्डर लगता है, दो हज़ार सोलह से ये भी ऑपरेशनल है।
मोहरे जो है ये मणिपुर में है, यहाँ से अब म्यांमार जा सकते हैं दो हज़ार अठारह से। और सुतरकांडी जो है ये असम में है, यहाँ से बांग्लादेश आएंगे, दो हज़ार उन्नीस से हो रहा है ये। फिर आता है डेरा बाबा नानक, तो जो जो डेरा बाबा नानक है ये पंजाब में है, पाकिस्तान के साथ है। और इसका सिर्फ और सिर्फ काम ये है कि जो करतारपुर कॉरिडोर है, ये करतारपुर कॉरिडोर का दूसरा नाम है डेरा बाबा नानक, तो करतारपुर साहिब के दर्शन करने के लिए इसको बनाया गया दो हज़ार उन्नीस में। और फिर आता है श्री श्रीमंतपुर, ये त्रिपुरा में है और ये बॉर्डर लगाता है बांग्लादेश में। तो सवाल आपसे पूछे जा सकते हैं कि कौन सी इंटीग्रेटेड चेक पोस्ट किसके साथ बॉर्डर लगाती है, किसके साथ हमें किस देश में एंटर करने के लिए हेल्प करती है। नेक्स्ट आता है फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट की। जो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट है, विदेश से जो डायरेक्टली भारत में पैसा इन्वेस्टमेंट हो रहा है उसका इनफ्लो कैसा हो रहा है, यानी कि वो भारत में पैसे कैसे आ रहा है उसको समझते हैं। तो सिंगापुर सत्ताईस परसेंट, यू एस ए सत्रह परसेंट, मॉरिशस पंद्रह, नीदरलैंड सात और स्विट्जरलैंड सात पॉइंट एक तीन एक परसेंट, ये पांच टॉप कंट्री हैं जहां से एफ डी आई भारत में आया है दो हज़ार इक्कीस बाईस में। तो सबसे ज़्यादा कहाँ से आया है ये ध्यान रखने वाली बात है, सबसे ज़्यादा आया है सिंगापुर से। F D I equity inflow in manufacturing sectors have increase seventy six percent. अगर हम विनिर्माण क्षेत्र देखें, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर देखें, तो वहाँ से एफ डी आई जो भारत में आया है वो सेवेंटी सिक्स परसेंट बढ़ गया है compare to previous financial year दो हज़ार बीस इक्कीस। India is rapidly emerging as a preferred country for foreign investment. अगर हम देखें तो भारत अपने आप में एक प्रिफर्ड कंट्री के रूप में उभरा है for foreign investments in the manufacturing sector, विनिर्माण के क्षेत्र में। कर्नाटका thirty seven point five five percent और महाराष्ट्र twenty six point two six percent, ये दो टॉप के दो राज्य हैं जहां पे एफ डी आई आया है। तो कर्नाटका में सबसे ज़्यादा एफ डी आई आया है और कर्नाटका से पीछे फिर महाराष्ट्र दूसरा राज्य है जिसमें एफ डी आई आया है। अंकटाड की यानी कि यूनाइटेड नेशंस की जो अंकटाड रिपोर्ट आती है, वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट, उसके हिसाब से अगर हम देखें global trends in F D I inflow, India has improved one position to seventh rank. तो भारत की पोजीशन जो है सातवें नंबर पर आ गई है टॉप ट्वेंटी होस्ट इकोनॉमीज में दो हज़ार इक्कीस के लिए, यानी कि भारत सातवें नंबर पे है जहां पर सबसे ज़्यादा एफ डी आई आ रहा है, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आ रहा है। टॉप फाइव सेक्टर्स देखें जहां पे F D I equity inflow जो है सबसे ज़्यादा है, तो वो क्या क्या है। पहली बात तो कंप्यूटर के अंदर, तो कंप्यूटर सॉफ्टवेयर में ही सबसे ज़्यादा पैसा लग रहा है आजकल आ रहा है, तो कंप्यूटर सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर में ट्वेंटी फोर परसेंट पैसा आ रहा है। सर्विसेज सेक्टर में जैसे कि बैंकिंग हो गया, फाइनेंस सेक्टर हो गया, इंश्योरेंस है, नॉन फाइनेंशियल बिजनेसेस हैं, आर एन डी है, कोरियर है, इन सब के अंदर बारह परसेंट पैसा आया है। ऑटोमोबाइल में ग्यारह पॉइंट आठ नौ परसेंट, ट्रेडिंग में seven point seven two percent और कंस्ट्रक्शन के क्षेत्र में, निर्माण के क्षेत्र में, इंफ्रास्ट्रक्चर के क्षेत्र में पाँच पॉइंट पाँच दो परसेंट पैसा भारत में आया है। टॉप फाइव स्टेट कौन कौन से हैं हम देख चुके हैं। कर्नाटका नंबर वन पे है, महाराष्ट्र नंबर टू पे, फिर दिल्ली तीसरे नंबर पे है, तमिलनाडु चौथे नंबर पे और हरियाणा पाँचवें नंबर पे। बस इतना ध्यान रखना है आपको कि कर्नाटका सबसे बड़े में है, क्योंकि कर्नाटका में कंप्यूटर के मामले में सबसे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट होता है, तो कर्नाटका में सबसे ज़्यादा है, कर्नाटका के बाद महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र के बाद दिल्ली में।
भारत में अगर हम देखें तो भारत सरकार ने कई सारी चीज़ों के लिए एफ डी आई को सौ प्रतिशत कर रखा है कि सौ के सौ प्रतिशत एफ डी आई वहाँ पे आ सकती है, बशर्ते वो कुछ क्रिटिकल सेक्टर में ना हो। तो in India F D I up to hundred percent is allowed in non critical sectors. तो जो क्रिटिकल सेक्टर नहीं है, क्रिटिकल सेक्टर होते हैं जैसे कि एटॉमिक हो गया, मिलिट्री है, डिफेंस है, इनके अंदर इसको हम क्रिटिकल सेक्टर कहते हैं। तो यहाँ पर इन्वेस्टमेंट आना आ सकता है, यहाँ पे भी इन्वेस्टमेंट, लेकिन सरकार की परमिशन के बाद, जो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स है, गृह मंत्रालय है, गृह मंत्रालय मंजूरी देगा तभी वो इन्वेस्टमेंट भारत में आ सकता है। लेकिन अगर कोई नॉन क्रिटिकल सेक्टर है तो वहाँ पे ऑटोमेटिक रूट से ऑटोमेटिकली यहाँ पर आपको किसी की क्लियरेंस की ज़रूरत नहीं है और ऑटोमेटिकली भारत में पैसा लग सकता है। प्रायर गवर्नमेंट अप्रूवल और security clearance from Ministry of Home Affairs is required for investments in sensitive sectors. जैसे कि अब जो सेंसिटिव सेक्टर हैं या क्रिटिकल सेक्टर हैं, जैसे कि डिफेंस है, मीडिया है, टेलीकम्युनिकेशन है, सैटेलाइट्स है, private security agency, civil aviation, mining, अब ये सब चीज़ें जो हैं, और पाकिस्तान से इन्वेस्टमेंट आना, बांग्लादेश से इन्वेस्टमेंट आना, तो ये सब चीज़ें जो हैं क्रिटिकल सेक्टर से हैं, यहाँ पर गृह मंत्रालय की परमिशन ज़रूरी है। नेक्स्ट आता है समुद्रयान मिशन। तो समुद्रयान मिशन भी भारत चलाना चाह रहा है। इसमें हम क्या कर रहे हैं कि एक मैंड सबमर्सिबल लाएंगे, यानी कि जो इसमें इंसान बैठेंगे और वो पानी के अंदर, समुद्र, गहरे समुद्र के अंदर जाएंगे छः हज़ार मीटर की गहराई तक, और वहाँ पे जो जीव हैं, वहाँ पे जो लाइफ है, एक्वेटिक जो लाइफ है, उसको देखेंगे। तो to a water depth of six thousand metres in the ocean with a suite of scientific sensors and tools for deep ocean exploration. तो ये कहा जा रहा है कि एक हमें एक ऐसा यान बनाना है जो पानी के अंदर जाए, बारह घंटे का उसमें ऑपरेशनल पीरियड हो कि बारह घंटे तक वो ऑपरेशन रहे और छियानवे घंटे तक वो आगे बढ़ सके in case of emergency. Project की जो टाइमलाइन है वो पाँच साल है, दो हज़ार बीस इक्कीस से दो हज़ार पच्चीस छब्बीस तक। अब इसको कर कौन रहा है? इसको कर रहा है National Institute of Ocean Technology. ये गोवा में, चेन्नई में एक इंस्टीट्यूट है, गोवा में भी इसका एक ऑफिस है, गोवा में भी इंस्टीट्यूट है, चेन्नई में भी इंस्टीट्यूट है। ये एक ऑटोनोमस इंस्टीट्यूट है मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेज का। इसने डेवलप किया है छः हज़ार मीटर की गहराई में जाने वाला रिमोटली ऑपरेटेड व्हीकल, है ना। तो रिमोटली ऑपरेटेड व्हीकल इसने बनाया है। And various other under water instruments, जैसे कि ऑटोनोमस कोरिंग सिस्टम बनाया है, ऑटोनोमस अंडर वाटर व्हीकल है, डीप सी माइनिंग सिस्टम है, ये सब बनाया है। नेक्स्ट आता है, भारत का टारगेट है कि वो तीन सौ बिलियन यू एस डॉलर की बायो इकोनॉमी बनाए दो हज़ार तीस तक। तो बायो इकोनॉमी है क्या, अगर हम वो देखें तो बायो इकोनॉमी प्रोडक्शन है, यानी कि अगर हम जैसे कि किसी चीज़ का हम उत्पादन कर रहे हैं, यूटिलाइजेशन कर रहे हैं, उसका इस्तेमाल कर रहे हैं और कंजर्वेशन कर रहे हैं, उसका बचाव कर रहे हैं, किस चीज़ का, बायोलॉजिकल रिसोर्सेज का, यानी कि जैव अर्थव्यवस्था का। तो जैव जैव अर्थव्यवस्था जो है, बायो इकोनॉमी जो है वो क्या है, जितने भी आर्थिक क्षेत्र हैं, जैसे कि सूचना है, उत्पाद है, प्रक्रिया है, सेवाएं हैं, उसमें संबंधित जितने भी ज्ञान विज्ञान यानी कि जितनी भी नॉलेज है, साइंस है, टेक्नोलॉजी है, उन सबको हम क्या करें, उन सबको हम एक जगह लेके आएँ और उसमें काम करें, यानी कि नवाचार सहित जैविक संसाधनों का उत्पादन, उपयोग और संरक्षण है। तो इंडियन बायोटेक इंडस्ट्री जो है वो पांच मेजर सेगमेंट हैं, जैसे कि bio pharma, bio agriculture, bio industrial, bio energy और कंबाइंड सेगमेंट है बायो सर्विसेज का, उसके ऊपर हम काम कर रहे हैं। नेक्स्ट आता है चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ। तो इंटरनल सिक्योरिटी से और भारत की आर्मी से न्यूज़ है कि गवर्नमेंट ने फॉर्मर ईस्टर्न कमांडर हैं जो लेफ्टिनेंट जनरल अनिल चौहान, उनको नेक्स्ट सी डी एस लगाया है, चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ लगाया है, nine months after the untimely death of India's first C D S general Bipin Rawat. तो जनरल बिपिन रावत की मृत्यु होने के नौ महीने बाद इनको लगाया गया है और ये ऑफिस में अपने लगभग लगभग चार साल तक रहेंगे। उनका अपॉइंटमेंट सिक्सटी फाइव तक तो रहेगा ही और उसके बाद अगर और गवर्नमेंट चाहेगी तो और आगे बढ़ सकता है, वैसे सिक्सटी फाइव तक तो रहेगा ही। नेक्स्ट है गवर्नमेंट ने डेफर कर दिया है proposal to make six airbags mandatory. सरकार ने पिछले दिनों ये कहा था कि जितनी भी सिक्स सीटर या सेवन सीटर्स कार हैं उन सब में छः एयरबैग होना ज़रूरी है, लेकिन अब सरकार ने थोड़ी इसमें नरमी बरतते हुए कंपनियों को ये कहा है कि हम टाइमलाइन को थोड़ा आगे बढ़ा रहे हैं और आप छः सीटर या सात सीटर वाली जो कार है उन सब में आप सिक्स एयरबैग्स देंगे। तो six the number of mandatory airbags that have to be part of eight seater car from October one दो हज़ार तेईस। गवर्नमेंट ने इसको डेफर कर दिया है इम्प्लीमेंटेशन को एक साल के लिए। पहले ये एक अक्टूबर दो हज़ार बाईस था, इसको आगे बढ़ाकर एक अक्टूबर दो हज़ार तेईस कर दिया गया है। तो अर्लियर प्लानिंग ये थी कि इसको एक अक्टूबर दो हज़ार बाईस तक किया जाना चाहिए। नेक्स्ट आता है ऑपरेशन गरुड़। तो ऑपरेशन गरुड़ अगर हम देखें तो around one seventy five persons involved in drug smuggling, तो जो ड्रग स्मगलिंग में इन्वॉल्व रहते हैं उनको अरेस्ट किया गया है अलग अलग हिस्सों में भारत के सी बी आई के द्वारा, इंटरपोल की हेल्प से और नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के द्वारा। मल्टीफेज एक्सरसाइज है जिसका कोड नेम है ऑपरेशन गरुड़। इसको लॉन्च किया गया है to dismantle the drug smuggling networks with international linkages through coordinated enforcement action across the world. तो according to the C B I, operation has so far resulted in the registration of one twenty seven cases. तो एक सौ सत्ताईस केसेस हैं उनको जो रजिस्टर किया है किसने, सी बी आई ने। नेक्स्ट आता है रिजर्व बैंक ने पचास बेसिस पॉइंट से जो रेट्स हैं उनको बढ़ा दिया है और ये भी कहा है कि जो भारत की G D P economic growth है वो सात परसेंट तक आ जाएगी, यानी कि अपनी जो पहले उन्होंने प्रोजेक्ट ज़्यादा किया था अब उनका कहना ये है कि अब कम रहेगा। तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की जो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी है उसने जो रेपो रेट है उसको पचास बेसिस पॉइंट से बढ़ा दिया है, फाइव पॉइंट नाइन परसेंट कर दिया है। रेपो रेट वो रेट होता है जहां पर आर बी आई बैंकों को लेंड करता है, यानी कि अगर रेपो रेट बढ़ेगा तो इंटरेस्ट रेट बढ़ेगा, मार्केट में पैसा कम जाएगा, क्योंकि लोग लोन कम लेंगे। वो लोन इसलिए कम लेंगे क्योंकि लोन महंगा हो जाएगा ऑटोमेटिकली। तो आर बी आई के जो गवर्नर हैं शक्तिकांत दास, उनका कहना ये है क्योंकि भारत के अंदर महंगाई बहुत बढ़ रही है, हाई इन्फ्लेशन है, इस वजह से ये पैसा मार्केट में से निकालना बहुत ज़रूरी है। एम पी सी ने however retained the retail inflation projection for the current fiscal year at six point seven percent. तो उनका कहना यह है कि जो जो इन्फ्लेशन है वो लगभग लगभग सिक्स पॉइंट सेवन परसेंट रहेगा। जो एम पी सी का मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की जो लिमिट थी दो परसेंट से लेकर छः परसेंट की, उसको ब्रीच कर रही है। हालांकि होना तो चार परसेंट के आसपास चाहिए, लेकिन आजकल अगर हम देखें पिछले बहुत समय से दो हज़ार बाईस में अगर हम देखें तो छः परसेंट से ऊपर ही हमेशा इन्फ्लेशन रहा है। दिल्ली के ऊपर न्यूज़ आ रही है कि दिल्ली में अक्टूबर नवंबर के महीने में किस तरह से ठंड, क्योंकि मौसम चल रहा है अक्टूबर नवंबर में, तो वहाँ पे पोल्यूशन कैसा रहेगा उसके ऊपर बात की जा रही है। तो सेंट्रल गवर्नमेंट का एक रन एयर मॉनिटरिंग एजेंसी है, जहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट की रन रनिंग है ये, और एयर मॉनिटरिंग एजेंसी है जहाँ पे हवा की, वायु की गुणवत्ता कैसी है उसके ऊपर ये क्वालिटी मैनेजमेंट का काम करते हैं। सफ़र इंडेक्स बनाया है इन्होंने, system of air quality and weather forecasting and research, यानी कि तो सफ़र सिस्टम से अब ये देख रहे हैं कि दिल्ली की एयर क्वालिटी कैसी रहेगी। तो कुछ सिनेरियो हैं। तो पहला केस क्या हो सकता है कि अगर स्टबल बर्निंग होती है अक्टूबर के एंड तक जाते जाते, तो दिल्ली में सीवियर एयर पोल्यूशन जैसी स्थिति इस बार नहीं रहेगी, ये कहना है। If stubble burning in the neighbouring states peaks by October end and there are half as many fires as those reported last year, Delhi will likely have no severe air pollution. उनका कहना यह है कि मान लेते हैं कि अगर स्टबल बर्निंग, पराली जलाने का जो काम है इस साल भी जारी रहता है, और जितनी आग पिछली बार लगी, जितनी स्टबल बर्निंग पिछली बार की गई, अगर उसकी आधी होती है इस बार, तो दिल्ली में ज़्यादा सीवियर पॉल्यूशन नहीं होगा। लेकिन ऐसा नहीं हुआ है। हमने पिछले दिनों देखा है कि दिल्ली में बहुत ज़्यादा सीवियर पॉल्यूशन रहा है। If stubble burning peaks around the same time as it did last year, वो number of fires remains the same, तो दिल्ली जो है कई सारे ऐसा होगा कि सीवियर एयर पोल्यूशन डेज रहेंगे अक्टूबर नवंबर में, यानी उनका कहना ये है। और इसी तरह से उस बार भी हुआ है कि बहुत ज़्यादा पराली जलाई गई हैं। हालांकि सरकार का कहना यह है कि पराई पराली जलाना का जो काम है पहली पिछले दिनों से बहुत कम हुआ है। दूसरे शब्दों में कहें, if the stubble burning pattern in neighbouring states is repeated this year, Delhi will still experience an overall better quality air during the next two months. उसके क्या कारण हो सकते हैं? इसके कारण है मिक्सिंग डेप्थ, विंड स्पीड, हवा की स्पीड और मानसून का समय से चला जाना। मिक्सिंग डेप्थ अब क्या है? मिक्सिंग डेप्थ समझते हैं कि एक हाइट है measured from the surface of the earth up to which pollutants can be dispersed into the atmosphere. अब देखिए मिक्सिंग डेप्थ का क्या मतलब है।
ज़मीन से यानी कि धरती के लेवल से लेके ऊपर आसमान में अगर हम जाएं तो कितनी ऊपर तक जाकर जो पॉल्यूटेंट्स हैं वो हवा में घुल मिल जाते हैं, तो वो जो ऊंचाई है उसको हम मिक्सिंग डेप्थ कहेंगे। ड्यूरिंग विंटर जो मिक्सिंग डेप्थ है वो घट जाती है, which leads to increase in the concentration of pollutants, जिसके वजह से जो पॉल्यूटेंट्स हैं जो चीज़ों को दूषित करते हैं वो उनका कॉन्सेंट्रेशन, उनकी मात्रा बढ़ जाती है। क्योंकि गर्मियों में हवा चलती है, हवा लाइट होती है तो वो आसानी से मिल जाते हैं, सर्दियों में हवा भारी हो जाती है। गुफरान बेग जो फाउंडर हैं और प्रोजेक्ट डायरेक्टर हैं सफ़र के, उनका कहना ये है कि जैसे जैसे मानसून विड्रॉ करेगा विंड स्पीड कम होगी, इसके वजह से एयर पोल्यूशन बढ़ता है। गर्मियों में क्या होता है कि जो विंड पोल्यूशन है वो जो विंड की स्पीड है वो तेज़ी से रहती है, इस वजह से वहाँ पे जो पोल्यूशन का लेवल है वो कम रहता है। और I am D का कहना ये है कि मानसून जो है दिल्ली से सितंबर उनतीस को विड्रॉ हो चुका है। एयर क्वालिटी इंडेक्स अगर हम देखें, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट यही है इस न्यूज़ में कि एयर क्वालिटी इंडेक्स के हिसाब से अगर ज़ीरो से पचास के बीच में है तो उसको अच्छा माना जाता है, गुड माना जाता है। इक्यावन से हंड्रेड के बीच में सेटिस्फैक्ट्री है, एक सौ एक से दो सौ के बीच में मॉडरेट है, दो सौ एक से तीन सौ के बीच में पुअर है, तीन सौ एक से चार सौ वेरी पुअर और चार सौ एक से पाँच सौ सीवियर है। और सीवियर एयर पोल्यूशन का मतलब ये है कि आप बहुत बुरी तरह से इम्पैक्ट हो सकते हैं इसमें, और इसके वजह से आपको सांस लेने में दिक्कत हो सकती है, हॉस्पिटलाइजेशन भी आपका हो सकता है। तो इसी के साथ ये करंट अफेयर्स कंप्लीट होते हैं गाइस। इसमें आपको कोई भी डाउट आता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा इसमें क्या और इंप्रूवमेंट हो सकता है, आपको करंट अफेयर्स कैसे लगते हैं, तो आप ज़रूर इसके बारे में कमेंट सेक्शन में कमेंट करिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ इनको शेयर कीजिएगा जिससे कि और भी लोग इनका फ़ायदा उठा पाएँ। चलिए बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So thank you and bye bye.